Today's topic chapter 4, chapter name The Red Trap, writer name Slema Logar Loof, class 12th, short answer. Question 3, What is the purpose of words existence in the eye of the peddler? बच्चो, पैडलर की नजर में विश्व के अस्तितवाल होने का, विश्व का existence होने का, क्या उदेश या परपस था? चलिए देखते हैं, क्या उदेश और परपस था? आंसर है, हमारे दा, परपस of words existence is the set bets for people, like a rat trap. विश्व के अस्तितवान होने का, उदेश चुहेदानी के तरह लोगों के लिए प्रती लोभन तयार करना है. बच्चों पैडलर जो सोचता है, वो सोच रहा है कि, जैसे हम लोग चुवा फसाते हैं, उसमें रोटी लगाते हैं, उसी तरह से लोगों के लिए भी पहेदानी के तरह ही लोगों को लालेश देने के लिए तयार है. यह पैडल बोला चारे हैं, और as soon as anyone let himself be tempered to touch the bat, जैसे ही कोई लालच में आकर प्रती लोभन को छू लेता है, वैसे ही, it closes in on him, वा उसमें बंद हो जाता है, बच्चों यहाँ पर रेट्रेप बोल रहा है, मतलब हमारा जो पैडलर है, रेट्रेप तो चुवेदानी होती है, पैडलर हमारे बोल रहा है, जैसे ही लोग लालच में आते हैं, और वो मतलब यह पैडलर का नजरिया है, और वो उसमें बद हो जाता है, तो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेर, सस्क्राइब करिए, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलूंगी, बाइ बाइ